चैवरन को पहचानना और लिखना ये निपन से आईए हमें अब हमें इस वीडियो है देखो ध्यान से देखो चैवरन को पहचानना और लिखना इसको सुनो ध्यान से आप देखो इसमें क्या है ये चटाई क्या है ये चटाई तो इसके पहले वरन की कौन सी धवनी शुरू हो रही है चा की पहचान हो गई शुरू इसके नाम को तोड़ के बोलते है श टा इसमें पहली आवाज है श मैं यह नाम लिख देती है शटाई मैंने लिखा है शटाई और इसका पहली आवाज है श दूसरी है टा और आगे है ई श टाई आगे समझ में नेक्स्ट देखो आप बताओ इसकी पहली आवाज क्या है श सही बताया आपको बच्चों अब आच की आवाज से शुरू होने वारे और कुछ शट और नाम बताओ मैं आपके बोले हुए शटों को लिखती हूँ शम्मच चना शर्व शापदाश बच्चों चलो इंशंधों के पहले वाण बड़ और पुला लगाते हैं अब बोलो फर्स्ट क्या है चर्वा जिनme गीरिखाश साइकेंड वाला क्या है चर्वाला क्या है चरखा चम्मच चना चरखा ठीके अब देखो चम्मच में क्या है पहली अवाज चरखा क्या इसमें और भी है कौन सी है देखो यह वाली नेक्स्ट में कौन सा है चरखा ठीके अब आगे चरखा चरखे में भी फर्स्ट चा अब आगे बताए यह है चरख और यह भी तो चरख है बच्चों बताओ आपकी स्क्रीन पर कौन सा वर्ण है आप यह बताओ आप यह सही बताया है चरख एक बार फिर से मेरे साथ बोलो चरख चलो अब हम चर को लिखना सीखते हैं आप भी अपनी कौपी पर लिखो लिख सकते हो ना यह देखो अब आपको आपको यह वाकशीट लिकरनी है आप इसमें देखो और हाँ कारिय को पुरा करने के बाद बोलता है ना कि वीडियो बना के भी जो यह फोटो खीच कर भी जो तो आप किया गरो ठीक है आप देखो चो से शुरू होने वाले आप बताओ इसमें कौन शाप पिक्चर चो से शुरू हो रही है चलवा चलवा मच चूह मच जिस पर मैं हाथ लगाओ वो बताना यह वाला बताओ चा से यह किस से शुरू है चा नाम क्या है इसका चूह नाक्स्ट वाली क्या है ना अब यह थाड़ पिक्चर यह क्या है पेड़ पेड़ में किस की आवाज आई तो क्या हम इस पर निसान लगा सकते है हमें लगाना किस पर है जिसकी आवाज ज़्वानी चौवरण से शुरू हो ठीक है आगे कौन सी सीज है चरबूज अब बताओ इसमें हम निसान लगाते हैं लगाना है नेक्स्ट क्या है तर्बूज तर्बूज बताओ तर्बूज इसमें लगी आगे नल में किसके आवाज आ रही है ना के आ रही है आगे कया है चश्मा चश्मा के दिख करेंगे क्ःषी आ रही है तो हम इस पर टिक करते है आगे कौन सा इह चाकू कि वह में बताओ तो इस पर टिक करेंगे ना हमें ज convey mindful निसान लगाना है अब नेक्स्ट देखते हैं देखो नेक्स्ट हमारी किस वक कौन सी वक्षीट है देखो साथ कौन कौन सी संख्याओं को खा गया और लिखो देखो यह स्नेक है है ना अब यहां से स्नेक आना सुरू हुआ ठीक है अब बताओ इसने पहले कौन सी संख्या को खाया थी उसके बाइद किस को खाय 13, 14, 14, 11, 12, आगे की आएगा? 13, और देखो, इसने दोनों संख्या को खा लिया, तो दूसरी संख्या कॉनसी खाई उसने? 14, और 15 को बच गई ना? इसलिए 12। 5 के बीच की संख्या कॉनसी कॉनसी थी? 13, और 14, वो खा गया, अब आप आगे वाली संख्या को चेक करो कौन-कौन सिखा लिए 24 24, नेक्स्ट वाली संख्या कौन-कौन सिखाई 34 34 35 36 36 34, 36 नेक्स्ट वाली कौन सिखाई 46 46 46 आगे समझ में नेक्स्ट देख्थे अच्छा देखो ये अभी भी बोल रहे है कि बच्चो इस हपते का प्रेगती पत्र आ गया है जिन बच्चो ने कार्या करके वीडियो या तस्वीर हमारे साथ सांज्या करी उन्हें इसके बदले में मिलते हैं देर सारी स्माईल जो जो बच्चा इस पर वीडियो भेजता है ना अपने काम करके घर पर उसकी ऐसे करके देखो स्माईल लख वाला पेज आ रहा है ये देखो ध्यान देखो जो बच्चे इस हपते भाग नहीं ले पाए मायूस ना हो अगले सप्ता आपको ये कारिय की वीडियो या तस्वीर इस वाट्सप ग्रूप पर भेज कर प्रगती पत्तर में बहुत सारी स्माईल लेना आगे है आप सबको बहुत बदाई अगले सप्ता के लिए सूब काम नाए देखो ऐसा मैडल भी मिलता इसमे एक पेज पर आएगा बिटा जो जो बच्चा काम कर रहा है यदि आपका ये आपके बच्चे का नाम प्रगती पत्तर में नहीं है तो क्रिपा यह अभी भावक enrollment form भर दीजिए जिस बच्चे ने ये form अपना नहीं भर रखा न वो इस link पे clip करके अपनी information उसमें भर देना बिटा जिसके पास ने देखो मैं किस कौण कौण बच्चा भेजता है देखो मैं नाम बताती हूं आप देखो प्रगती पत्तर किस किसका आया Mr. Maaj Mevati किसका नाम है वर्षप पे नाम है पिछे 767 phone number है किसका है वो 667 पिछे का number है उसने देखो भेजा था 17 number को तो उसकी देखो ये smile आई बस एक ही भेजा उसने उसके बाद है माहिरा खान देखो ये वाली माहिरा इसने ये रोज भेजती है काम देखो इसके रोज कैसे कैसे medal आ रहे है आप देखो देखते हैं आपका भी रहीम कोन है मिस्टर रहीम तो ठीक है देखो उसकी भी सारे सप्ता की smile है और तीन में king बनके आई है queen आईए ना next में देखो कौन है ये कौन है बताओ मुहमद कैस और कैस भी हर रोज काम करके और यहां पर send करता और उसको देखो queen king का उसने smile बना हुआ है ऐसे आप सभी करना करोगे देखो इस link पर जाना देखो मैं भेजती हूँ आपको ये link हो गया अब यहां पर देखो हम इस link खुलके हमारा ये आ गया देखो इसमें क्या है जैसे सबसे पहले क्या बोला है ये वाला भरना है देखो इसको हम उसना नमस्कार अब enrollment form में आप अपने बच्चे की तस्वीर भी देख सकते है enrollment form में लगाई गई तस्वीर आपके certificate पर भी दिखेगी यहां क्लिक करें और अपने प्यारे बच्चे का फोटो अपलोड करें यहां पर देखें ठीकें और इसमें देखो सबसे पहले हमें क्या करना है आपका जिसका mobile नमबर जैसे आप अपना भर रहे हो तो आपके पापा वाला mobile नमबर इसमें भर दे रहा बढ़ने के बाद फिर क्या करना देखो कैसे करना ध्यान से देखो सभी बच्चे देखो बढ़ने के बाद इसमें mobile नमबर भर दिया उसके बढ़ाए आप अपने बच्चे के स्कूल के माधाम से सक्सी कार्य करह में नमकन कर रही है आपके बच्चे की सिक्षा को बहतर बनाने के लिए आपके द्वारा प्राप्ट वर्ट्शप ग्रूप के कारिया को डेटा जानकारी हम भविश्य में उप्योग करेंगे यदि आप कारेकर में भाग नहीं लेना चाहते तो किर्पया स्कूल वर्ट्शप ग्रूप छोड़ दे वर्ट्शप प्रोग्राम के बारे में अन्या प्रस्णों के लिए किर्पा संदेश इस फोम को जमा करके आप उप्रोप्त नियम और सर्तों से सहमत है अब यह से इसमें फोम भर दोगे ना ठीक है उसके बाद इसको आगे आपके पापा को हिंदी आती है तो हमने हिंदी चुन ली ठीक है यहां पर फोन नमबर डालेंगे जैसे मैंने मेरा डाल दिया डाल दिया मैंने मेरा ना अब इसमें सब्मीट का उप्शन खांगे यहां पर फोटो लगानी होती है बिटाप को क्लिक करके अरे किसको यह देखो ने चल रहा न इसलिए नहीं आ रहा है जब यह नेट चल पर जिवयाँ गाला यह बीदा टो यहां पर घाना डाले ठीक है देखो बच्छेहां देखो बच्छे quota फोन नमबर बहर दिए बस लाम के ममी का नाम है यह कले करना यहां पर बहर देना कर लोत भी अब बच्छे हैं है कि आगे बुश क Knights सेलिए ए मन करें झाल सब्छोह जा फौन मेरे पास ले आना मैं करवा दूंगी, आप बच्चे के पिता का नाम, अब आपके पाप का नाम पर कर देगा, होगे ना, अब यहां पर देखो, कलिक और अपर फोटो, जैसे देखो, मैं कलिक करूँगी ना, देखो आगी ने मेरी गैलरी आगी ना तो फिर मैं जैसे तुम्हारे भी ऐसे गैलरी खुल जाएगी और उसमें से फोटो उठाके वहाँ पे जैसे क्लिक करोगे न वो वहाँ पे चले जाएगी ठीक है देखो इसमें लिखा हुए किरिपय अपने बच्चे की तस्वीर ही सांजा करें क्योंकि यह उनकी शिक्षा के लिए है किरिपय किसी भी धार्मी कारटून या सांस्कृतिक प्रितिकों को सांजा ना जरें लगा देते हैं लगा दिया हम बगवान की लगा देते हैं अपनी खुद की फोटो लगाने मंपापा की लगा नहीं लगाने अच्छ उसके बाद है आपकी तस्वीरें एक व्याप विस्थापक द्वारा समिक्षा के अधीन है और केवल तभी स्वीकार की जाएगी जब यह ह इस इसद्मिय आप मतलब लड़का ओ लड़की तो लड़की डाल दोगें प्रिआपक इसको करोगे ना तो यहां पर आर रहा है लिंग महिला आ पूर्स तो आप ट्या हो हैं आप तो आ eating उसके बाद कख्षा यहां पर देखो फर्स्ट करोगे ना कख्षा देखो इसमें लिखा हुआ है पहली कख्षा आ गया ना इस पर क्लिक करोगे उसके बाद देखो क्या लिखा रोकेट लर्निंग में नमांकित अपने सभी बच्चों का विवरन भरने के लिए निचे दिये बटन पर क्लिक करें और अपने बच्चों का विवरन दर्ज करें बच्चे जोड़े नमांकित बच्चों को संख्या एक आगे ना समझ में आप ऐसे करके यह पूरा फॉर्म फिल कर लेना समझ में आगी बाद और फिर ऐसे करके नीचे सब्मिट का बटन आजाएगा वो दबा देना अब देखो यह दबाएंगे हम ठीक है नमस्कार अब अप अपने पच्चे की तस्वीर भी देख सकते है आगे इसे दुसरे बाएंगा करना ओ तो उसमें भी ऐसे कर सकते हैं समझ में आगे रहा क्लिक करें और अब नेक्स देखो अब आगे कौन सी वक्षीट आई है हमारे पास यह वाली स्नेक वाली तो कर ली हमने यह स्वीर ठीक है यह देखो माहिरा ने भेज रखी है बंदर का खेल आता इसमें देखो ध्यान से देखो एसे ही बंदर की तश्वीर गरूप पर बेजरे है तो यह जो खेल आता ना पड़ उसमें खेल लाऊता यह थेलد यहाँ पर जाएंगे न हमाम इसको ध्युक्त कर यह जाएंगे आ गया यह देखो केला देखो ध्यान से क्या है यह क्या बोला इसने यह कितना है देखो थ्री हमने इसके अंदर यह कितने है वान टू ट्री फोर फाइन सेवन एट नाइन टैन इलेवन तो थ्री हमने ट्वैल बनाने के लिए थ्री तो एड़ करने है कितने नंबर और चाहिएंगे कितना ट्वैल बनाने के लिए एट में 3 जोड़ेंगे तब क्ल में 9 जोड़ेंगे तब 2 आते हैं मैं में 3 जोड़ेंगे तब यह 7 में 3 जोड़ेंगे था बताओ कैसे नाइन में 3 जोड़ेंगे तभी कोर न सब combien जोड़ी पाड्याए गा देखो ध्यान से सुनो तुम सुनने नहीं दे रहे बार ध्यान से क्या कह रहा है यह अब यह देखो शुप हो जाओ अब ना के अंदर ला लिखेंगे ना और ला क्या बन गया नल अरे वो आया है वो भूरगी में करना उसको दुवारा देखेंगे ना ला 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 नल मन्या में जी देखो ना दिलिया में देखो फॉन पर देखेंगे नेक्स्ट वाली वक्षीट देखें आब नेक्स्ट वाली वक्षीट है एक यह वक्षीट आई थी बेटा देखो तिरंगे के रंग देखो अभी हमारी 26 जनवरी आ रही है तो ने श्चारा बना हुआ है लाओ Même मोड़ी वां आप देखो फॉस्ट में उपर वाला कौनशा क्लव रंख है केसर क्ट सर्परन और स्सक्ट क्वल क्वछाय वोल टेए लृइस्ट और थाड नमबर पे कौन सा कलर है और बीच में जो ये सरकल बना हुआ है इसका क्या नाम है इसको बोलते हैं असोक चक्र क्या बोलते हैं इसको चक्र और देखो इसकी तिलिया है इसमें ये 24 तिलिया जैसे हमारे हावर्फ 24 होते हैं पूरे दिन में इसमें भी 24 तिलिया बनी ह हुई है यह कितने तिलिया बनी हुई है 24 समझ में आ रहा है आप देखो अब ऐसा ही आपको एक तरंगा बनाना है और उसमें सेन कलर करना है फोटो खीच कर गुरूप पे भेज देनी है इतना ही तो करना है आप देखो हमारे पास एक वक्षीट ये भी आई थी देखो ये बच्चों ने भेज रखे न गुरूप पे आपने भी भेजा होगा बिटा तभी तो आपके इतनी सुंदर स्माइल आई हुई है देखो हमारे राष्ट्रिय परतेक पर गोला बनाएं हमने आपके लिए एक ब क्या है अब देखो क्या लिखा हुआ राष्ट्रिय पक्षी कौन सा है कि कौन सा है इन्होंने ये गोला लगा कर तो भेज रखा है इसका मतलब पता चल गया आपको कौन सा है राष्ट्रिय पक्षी हमारा राष्ट्रिय पक्षी है अब देखो दूसरा राष्ट्रिय फूल कोन सा है, बताओ, ये वाला, कोन सा, क्या नाम है इसका, कमल, अब फर्स्ट वाला फिलावर कोन सा है, सूरज मुखी, कौन सा है ये, सूरज मुखी, सैकिंट वाला फिलावर कोन सा है, गुलाब, रोज, क्या बोलेंगे इसे, रोज, और हिंदी में क्या बोलते है, गुलाब, कौनसा है बिटा क्लामर समझ में आ रहा और इंगिलिस में हम इसे कहेंगे lotus क्या पोलेंगे? lotus और ये क्या है? सदा बहार क्या है? समझ में आ गया? evergreen बोलते हैं इस तो इंगलिस में समझ में आ रहा ले बिटा? भब देखो हमारा राश्ट्रिय फूल कौन सा है तो कौन सा है हमारा राश्ट्रिय फूल कमाल कौन सा है कमाल और हम इंगलिस में से क्या कहते हैं बोला था मैंने अभी लोटस क्या बोलेंगे लोटस इंगलिस में हम इसे क्या बोलेंगे लोटस अब हमारा राश्ट्रिए फुल कोनसा है लोडास ठीक है अब यह फर्स्ट में कोनसा फल है अब यह मैंगो है और हमारा राश्ट्रिए फुल कोनसा है आम है ये कौन सा फ्रूट है लिटाइपल, ये कौन सा फ्रूट हैपल, बनाव अब राश्ट्रिय स जानвар कौन सा है? वो शेर शेर, अब देखो, फरस्ट में कौन सा है ये? गाए इंगलिश में हम बोलेंगे काव, सैकिंड में कोन सा है? गी रन और हम इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे यह क्या है और यह क्या है ताइगर शेर तो यह हमारा राष्ट्रिय जानवर कॉन सा है क्या है यह हम को हम हिंदी में क्या बोलेंगे मैं से पध्यान लगा दिया था गोला पर मैंने में टोकेश पर लिग दिया जानवर कौन सा है हमारा राष्ट्री है लोयान इसे हिंदी में कौन सा बोलते है ठीक है अब ऐसे ही इसकी आप करके और फोटो ग्रूप पे भीज़ देना समझ में अच्छा इसके उपर एक वक्षी टोड़ देखो इस एक यह वीडियो आई है देखते हैं हम इसमें क्या कह रही है मैं देखो खोलो ऐसे हम इसे उपन करेंगे यहां पर यह बोल रही है देखो ध्यान से सुनो हेलो दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं 26 जन्वरी का दिन आन चाहते हैं कौन सा नाष्ट्रिय फल है कौन सा राश्ट्रिय इसले कौन अमारा न opened थे सारे टाने जैसब्र जन्वरी कर लेते हैं हम आपको एक तस्वीर भीज रहे हैं जिसमें फुपचितर बने होंगे और उन्में से आपको सही राश्ट्रे प्रतीक को पहचाल कर उस पर गोला बनाना है तो बस जल्दी से बर्तूं के साथ सही राश्ट्रे प्रतीक पर गोला बना कर हमें गुरूप बेज देढ़े अब इसमें हैं तिरंगे में रंग भर के करके हुमें ग्रोप पर ज़रूर भेज़ें देखो ऐसे वाला कर यहाइसा ही आप अपने कोपी में बना लेना हे भूस में धर के इसमें फोतो भीज़त के इसके उपर भूपी आपने चुल्बुली को सही रास्ता ढूनने में मदद करके उसे तिरंगे के पास पहुचा दिया। तो चलिए फटाफट तिरंगे में रंग भर लेते हैं और हां रंग भरके तिरंगे की फोटो हमें जरूर बेजिएगा। अब आगे तो यह जाई नहीं पाएगी चुल्बुली आगे हर्ट में हम यहां पे गए यहां पे गए और यह रास्ता यहां से उपन है। लेकिन अब यहां से बंद होता है, यहां पे भी दो रास्ते उपन है, अगर हम इस रास्ते से जाएंगे तो यहां पे बंद हो गया, हम नहीं जा सकते, दिवार आ गई ना, अब हम वापिस इस रास्ते से जाएंगे, है ना, और यह देखो यहां से उपन है, यहां पे बुली एक जुरूरी संदेश लेकर आई है जानने के लिए इस वर्टसप को वाइस नोट को सुनें अब ध्यान से सुनों सभी बचे हेलो फ्रेंग्स मैं आगे हूँ आपकी प्रोस्ट चुनवरी फ्रेंग्स पता है 27 जनवरी आने वाला है और इस तिंग को आज 23 जनवरी है अब आ रहे है 26 जनवरी क्या बोलते हैं क्यों खास है तो मैंने सूचा कि मैं ये बात आकर अप लोगों को बता दूँ या दिन हमारे देश के लिए बहुत जरूरी होता है और इस तिंग कुझे देश में चुची भी होती है क्या कह रही है ये कह रही है कि जो गणतंतर दिवस है ये हमारे देश का बहुत खास दिन है कैसा दिन है खास दिन का मतलब थोड़े थोड़े ऐसे हो जाओ खास दिन का मतलब खास दिन का मतलब और हम सब मिलके चर्ण कर मन रहेंगे इस दिन क्या होता है कि हमारा समवीधान लागू हुआ था क्या हुआ था? लागू हुआ था ठीक है? देखो ध्यान से सुनो अब क्या कह रही है यह इस दिन क्या होता है छुट्टी होती है लेकिन स्कूल में तिरंगा फैराया जाता है और हम सब मिलके चंगर मन रहेंगे तो क्या करते हैं राष्ट्रिय गान गाते हैं हम गाते हैं डेली प्रेयर में राष्ट्रिय गान गाते हैं वही तरंगा फैराने के बाद जन गन मन यह हम राष्ट्रिय गान गाते हैं प्रेंट्स तीचा ने बताया कि बच्चों के लिए करतंत्र दिवस का उतेश्य यही है कि हम सब हमेशा मन लगा करी मानदारी से पढ़ाई करें एक दूसे की मदद करें और अपने सब भी साथियों के साथ मिल बातकर प्यास से रहें हमारी टीचर ने बताया कि गण तंतर दिवसपर का उदेश्य यही होता है कि हम मन लगा के पढ़ाई करें अपने दोस्तों के साथ अच्छा से बात करें सब की मदद करें सचा है सच बोले और क्या करना है अच्छा से सब के साथ मिल झूल कर रहना है है अपने समान चीजों को जुरूर्त मंद को देना है और क्या क्या बताया कुछ ना करें या बोले जिसे किसी का भी दिन दुखी या उसे पुरा लगी हम सब बच्चों को पढ़ क्लिक के आगे बढ़ना है ताकि हमारा देश भी आगे बढ़ना है आप इस यह जो है वीडियो आपके भी फोन में है आप उस चीज को क्या क्या कह रही है वो याद भी कर सकते हुए